मिलावट खोरों के खिलाफ प्रसाशन की सक्ती लगातार जारी है इसी के तहत इन दौर में दो मिलावट खोरों के खिलाफ राश्ति सुरक्षा कानून के तहत कारवाई की गए आरोप्य के नाम सिधार जैन और शुबम सत्फूले हैं सिधार जैन देनु मारकेट में से सिधार इंटरप्राइजस का संचालन है वहीं शुबम सत्फूले महीं काम करता है 25 जुलाई को खाद एवम औश्यदी विभांग ने सिदाद इंटरप्राइजर से दूद तही और पनी के सैंपल ये थे जो की लेब टेस्ट में फेल हो गए वही कारवाई के दौरान यहब से पड़ी मात्रा में दूशित पनीर भी मिला है लैब रिपोर्ट आने के बाद दिलापर साशन ने क्राइम ब्रांच को कारवाई में सम्मलित करते हुए पहले दोनों आर्योपियों को गरफ्तार किया उसके बाद रसुका की कारवाई की गई माने मुख मंत्री माउदय के निर्दे संसार एवं माने जो विवागी मंत्री हमारे स्री तुलसी सलावट जी है उनके द्वारा ये सक निर्देश दिये गए हैं कि मिलावट पूरों के बुरुद कड़ी से कड़ी करवाई की जाना है बिगत एक माह में 100 सेंपल की कारवाई की गई थी उसमें जैसे जैसे सेंपल की रिपूर्ट आ रही है उनमें कारवाई की जा रही है यह मामला जो सिदार्थ इंटरप्राइजिस का इसमें घी पनीर और दही तीनों का सेंपल लिया गया था चुकि तीनों ही सेंप्ल इसलिए इसमें फेल हो गए हैं इसके आदार पर जो खाद सुरक्षा अधिकारी हैं उनके प्रत्विजन पर कलेक्टर महोदय ने इसमें राश्वका की कारवाई किये वहाँ पर जो बिक्रेता कम एकाउंटेंट सुभम सदाफूले और इसके जो एंटरप्राइजिस के ओनर हैं सिदार्थ जैने दोनों के खलाब राश्वका कानून की कारवाई की गई है